नमस्कार, मैं आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HP staff selection commission Hamirpur की तरफ से आज तीन प्रेस नोट जारी किए गए हैं, जिसमें दो जो प्रेस नोट है वो रिजल्ट से रिलेटेड है और तीसरा प्रेस नोट एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड है। तो वो हम डिस्कस कर लेंगे किस चीज़ से रिलेटेड है। तो ट्राई करना वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखने की, और इस वीडियो को जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जो H P S S C exams की प्रिपरेशन करते हैं या एच पी पी एस सी की, उनके साथ शेयर करने की। चाहे वीडियो को आप लाइक मत करना, बट ट्राई करना जितनी भी ये इन, जो इन्फॉर्मेटिव थिंग्स हैं, जो भी नॉलेज वर्धक चीज़ें हैं, वो आपके दोस्तों तक पहुंच पाएँ। तो दोस्तों स्टार्ट करेंगे सबसे पहले फर्स्ट नोटिफिकेशन से। तो आप देख सकते हैं आज ही की डेट है twenty seventh of May twenty twenty one, और ये बेसिकली जो जारी की गई है Jitendra Kanwar H P S secretary H P staff selection commission Hamirpur की तरफ से। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इस प्रेस नोट में बेसिकली जो रिजल्ट है वो आप देख सकते हैं कौन सा रिजल्ट है वो, वो है बेसिकली वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर इलेक्ट्रिकल। तो आप देख सकते हैं वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड रिजल्ट है, और ये आप देख सकते हैं इसका पोस्ट कोड था दैट वाज सेवन नाइन्टी वन। तो ये कब हुआ था आपका एग्जामिनेशन? तो आपको पता अभी लगातार जो दिसंबर मंथ में आपके एग्जाम हुए हैं उनके रिजल्ट आने स्टार्ट हो चुके हैं। तो ये आपका जो स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ था that was held on fifteenth of December twenty twenty in which two twenty candidates appeared. तो इसमें बेसिकली दो सौ बाईस बच्चे ही अपीयर हुए थे और 244 कैंडिडेट्स एब्सेंट रहे थे। टोटल 466 एप्लीकेशंस थी जो प्रोविजनली एडमिट हुई थी। तो बेसिकली इसमें 11 स्टूडेंट को यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया गया है। तो आप देख सकते हैं 3 वैकेंसीज थी और बेसिकली यहाँ पे 11 कैंडिडेट्स को यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया गया है, और इनके आप रोल नंबर भी देख सकते हो, यहाँ पे ये रोल नंबर मेंशन्ड है। तो दोस्तों आगे इनका क्या होगा, 15 mark evaluation. So 15 mark evaluation of the short listed candidate will be held on twenty six of June. तो इनका बेसिकली 26 जून को होगा at nine thirty A M in the premises of H P staff selection commission Hamirpur. इसके अलावा अगर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप H P S S B dot H P dot G O V dot in पर जाके और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो दोस्तों इससे पहले हमने कल की एक नोटिफिकेशन में देखा था कि एच पी पी एस सी ने जो ये 15 मार्क इवेल्युएशन है वो ऑनलाइन स्टार्ट कर दिया है। हो सकता है आने वाले टाइम में एच पी एस एस सी भी अभी ऐसा कुछ काम करते हुए देखने को मिले, बट अभी के टाइम पे आप देखोगे तो एच पी एस एस सी ने अभी जो रिसेंटली होंगे जितने भी वैल्यूएशन वो फिजिकली ही होंगे। तो मूव करते हैं सेकंड नोटिफिकेशन की तरफ। तो ये रिजल्ट आज के कौन से पोस्ट का डिक्लेयर हुआ है, तो आप देख सकते हैं पोस्ट कोड है 803। तो ये है basically clerk on contract basis. तो आप देख सकते हैं इसमें बेसिकली एससी की ही वन पोस्ट थी। तो आप देख सकते हैं ये एग्जामिनेशन बेसिकली आपका ट्वेंटी सेवन्थ दिसंबर को हुआ था। तो दोस्तों जो जे ओ ए अकाउंट्स वाले स्टूडेंट जिनका भी जिनका भी एग्जामिनेशन दिसंबर मंथ में हुआ था, आई होप उनका भी रिजल्ट जल्दी ही आ जाएगा, उनको जल्दी ही देखने को मिल सकता है, क्योंकि दिसंबर मंथ के मैक्सिमम रिजल्ट निकलने अभी स्टार्ट हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं बेसिकली यहाँ पे भी एक वैकेंसी के लिए लगभग 11 कैंडिडेट को इनवाइट किया गया है और इनके बेसिकली यहाँ पे रोल नंबर भी शेयर किए गए हैं, आप देख सकते हैं। In which one in this examination one two five eight candidates appeared and one five eight candidates remain absent. तो इसमें बहुत से स्टूडेंट ने अप्लाई किया था, आप देख सकते हैं नाइन्टी फाइव हंड्रेड एप्लीकेशन लगभग यहाँ पे रिसीव हुई थी, जिसमें से टू एट फोर थ्री एप्लीकेशन को प्रोविजनली एडमिट किया गया था। तो बारह सौ अट्ठावन में से आप देख सकते हैं सिर्फ ग्यारह बच्चों को यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया गया है और वैकेंसी भी यहाँ पे एक है। तो इनका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा वो बेसिकली आप देख सकते हैं on thirtieth of June twenty twenty one at nine thirty A M in the premises of H P staff selection commission Hamirpur. तो H P staff selection commission Hamirpur के प्रीमाइसिस में इनका बेसिकली आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आगे का टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा वो होता हुआ देखने को मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं। अगर और इन्फॉर्मेशन चाहिए then you can go to the H P S S B site. और ये आज ही की नोटिफिकेशन है ट्वेंटी सेवन्थ मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन की और लॉन्च की गई है, आप देख सकते हैं जारी की गई है Jitendra Kanwar H P S secretary H P staff selection commission Hamirpur. अभी मूव करेंगे लास्ट प्रेस नोट की तरफ। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा क्लियर नहीं है, फिर भी मैंने आप लोगों के साथ जो भी इन कंटेंट में इन्फॉर्मेशन रहेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें आप देख सकते हैं ये भी बेसिकली जितेंद्र कंवर जी की तरफ से जारी किया गया है, सचिव हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर। तो ये आप देख सकते हैं, इसमें मैं पढ़ के बता देता हूँ। तो हिमाचल सरकार द्वारा दिनांक 24 मई 2021 से प्रदेश में कोरोना कर्फ्यू के लिए जारी दिशा निर्देश के दृष्टिगत हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर द्वारा शास्त्री पोस्ट कोड 813, तो बात हो रही है यहाँ पे शास्त्री पोस्ट कोड की, जिसका बेसिकली कोड था 813 के पदों को भरने हेतु 15 अंकों की मूल्यांकन प्रक्रिया जो कि 1 जून से 22 जून तक निर्धारित की गई थी उसको स्थगित कर दिया गया है। उक्त आशय हेतु नई तिथियों की घोषणा बाद में अलग से की जाएगी। तो बेसिकली इसमें क्या था, जो भी शास्त्री की पोस्ट कोड था बेसिकली 813, तो उसमें बेसिकली उनका रिटन टेस्ट का रिजल्ट तो आ चुका था, बट वहाँ पे इवेल्युएशन जो 15 मार्क्स का होना था अभी के लिए जो उसकी डेट निर्धारित की गई थी वो निर्धारित की गई थी 1 जून से 22 जून तक। तो उनको बेसिकली आप देख सकते हैं यहाँ पे स्थगित कर दिया गया है। अभी जो नई डेट्स आएंगी वो आने वाले ड्यू कोर्स में वो इंटीमेट कर देंगे, क्योंकि आपको पता है कोरोना कर्फ्यू के कारण काफ़ी सारी ये चीज़ें हो रही हैं और आप देख भी रहे हैं कि किस तरह से कोरोना ने इस सेकंड कोरोना की सेकंड वेव ने एक बहुत ज़्यादा आप देख सकते हैं क्षति भी पहुंचाई है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही था। जितने भी आज के प्रेस नोट थे हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर के द्वारा।